अबिश्यात्रों अज हम पढ़ेंगे आपदा प्रबंधन का अर्थ उसकी सेष्टाएं उसकी रोग रिखा और उसका प्रादी करों यह सारी बातें आज पढ़ेंगे हम अकल हम अब्दा के बारें चर्चा कर दें आपदा क्या होता है तो अधिक मात्रा में जन धन की हान करे इसी को आपदा प्रबंधन का अर्थ तो जैसे यहां परिभासा में दिया हुआ है कि आपदा प्रबंधन वहां पर करिया है जो आपदा के पूर समस्त तैयारियों चेतानियों, पहचान, परसासन, बचाव, राहत, पुनरवास, पुनर सन्योजन, पुनर निर्माड के लिए अपनाई जाने वाली अनकुरिया होती है, उसी को आपदा प्रबंधन भाजाता है, कहने का मतलब यह है, जो भी आपदाएं आती है, या आने वाली होती है, उनके लिए तैयारी, चेतानी, पहचान करना, आपदा किस परकार का है, और परसासन, सासन के अस्तर पर जो भी रख रखा या जो भी तैयारियां की जाती है, यह सारी चीज़ें आपदा प्रबंधन के अंतर गताती है, यह इसलिए किया जाता है, कि जिस से आपदा से कम से कम हान हो सके अगर पहले से कोई तैयारी नहीं होगी किसी अब्दा में तो जन्र धन की अधिक से अधिक हान होने के उमीद रहती है इसलिए ऐसा किया जाता है जैसे कुरोना के समय में हमारा अगर लागडाउन की इस्थिती जो तेश मार्च को हुआ है अगर ये पहले दूसरी मार् काजिल निक पड़ती जैसा कि देखे रहा हैं तो आपड़ा उसी को कहते है किसी भी प्राकर्टिक आपड़ा से बचने के लिए जितने भी दयानیا की जाती जाय साथ से लेकर कर गार्शलन मंदिक जीतने तयारियां की जाती है उसा अब देश वह राज अपने आर्थिक और जन आर्थिक और तथा जन दोनों लोगों को बहुत अधिक नुक्सान पहुचा सकता है आपदा प्रभंदन के लिए मुलगूत आसकता है के अंतर गताती हैं स्वास्त परिवान संच्रण सिच्छा अगर या उच्च अस्तरी का है तो हम उसके बारे में जानकारी लोगों को पहुचा सकते हैं और लोगों को सच्चेत कर सकते हैं परन तो अगर निम्नवर्ग के लोग हैं या निम्नस्तर के लोग हैं जिरों सिच्छित नहीं है तो वह इसमें पारंगत नहीं होंगे वह किसी बात को मानेंगे नहीं जिससे औ से क्या वी्षेश्टा विशेश्ता में मतलब क्या लाव होता है ति लाव इसका यहीं है कि आप Tun Auch 다प sanity प्रबंदन आने human wings या मनुष्य हैं उनको वहां से हटाया जाता है पहले से ही जिससे बहुत कम या कहसे इतने कम से कम जन्धन की हान होती है आपदा प्रबंधन की जो प्रक्रिया है बहुत जटिल है इसमें केंद्र राज अस्थानी सासन तथा लोगों का योगदान होना आवस्यक है अगर यह सारी प्रक्रिया नहीं होंगी तो यह नहीं होगा इसलिए कहा गया यह बहुत आयामी प्रक्रिया है बहुत आयामी का मतलब है यहां हर अस्तर से हर तरीके के लोगों को देखना पड़ता है ठीक है और नेक्स्ट जो बताया गया है यह जो है सबसे पहले इसमें सरकार का इंडॉल्मेंट होना आवस्यक है जब तक सरकार इस बात को इंडिकेट नहीं करेगा बताएगा नहीं तब तक या कार लोगों के द्वारा या खुद से नहीं किया जा सकता है और या या ऐसी है कभी भी कहीं भी हो सकती है नहीं हो इसलिए इसकी निदे वारे में विसयर जरं करिक्ड बे। जैनने होना अवर्वर्ष्थ है शिति हम रूप रेखा के बात कर लेते हैं कि रूप रेखा क्या होना चाहिए अप लोगों को जैसे एकदम आबदा का लेटश उधारानी सम्य को ना यह इस इसमें रूप का होनी हुजू है कैछ से हम करीया खलाब पर अपने उच्थ इसको बचाने का प्रियास करते हैं तो किसी भी आपदा से बचने के लिए सबसे पहले उसकी एक रूप रेखा तयार होने चाहिए framework होना चाहिए बिना framework के कोई संबन नहीं है तो इसमें जो framework बनाते हैं वो framework परधान मंत्री बनाते हैं परधान मंतरी की अध्यक्षता की कमेटी होती है वो सब कमेटी मिल करके एक सरसम्मत से एक अच्छा निड़ा लेते हैं और एक रूप रिखा तैयार करते हैं और उस रूप रिखा के अमसार किर्या कलाब किया जाता है जिस से जो है हम आपदा से बस सकते हैं यह बिविन प्रकार की क्रिया कलाब हम करते रहते हैं इसमें प्रबंदन का अधिकार किसके पास होता है अथर्टी मेनेजमेंट अथर्टी मेनेजमेंट जैसे कि यह दिया है और तीस मई दोजार पांच को परधान मंत्री को अध्यक्ष के रूप में में राष्टी आपता प्रबंधन का गठन किया गया था याद रखना इसको बहुत इंप्रोटन चीज है राष्ट आपता प्रबंधन का निर्मार का बुगा था ये ति ए यहम यम टीक है ये न्ड Jahr इसमें से जो है दोजार पांच को इसका कि प्रबंधन किया गया था इस दोजार पांच में लागू होने के बाद 27 नंबर 26 में यंडी यम का गठन किया गया जिसमें नौ सदस्य है यह सदस्यों का नाम जानते रहिया कितने सदस्य क्यां में यह सकती है अभिसमें कौन कहों से कार हिआ है यह अधनियम क्या है अधनियम है आधनियम है करना जो और जो कि or प्रबंदन की योजना रहा सरकास मंत्रा यह विभागव द्वारा उसका नुदन करना की मतलब यह कार अगर इस हस्तर से इस प्रेंवर्वर्क कराया जाता है अर्टिकेट नहीं होता है तो उसको लोग नहीं मानते हैं और राज के निर्मान में उद्देसों का जो भी उद्देस होगा उसका दिशाज निर्देश निधारित करना आपता के रोक थाम तब विकास के उजना के कारियों को प्रभावी डंग से लाज़ो करना ज्शे कम से कम जंधन की हान्यों ऑश को राश्टि आप्दा प्रवन्दान सानस्तान के कारकरण हेत अस्थूल अस्थूल का मतलब होता है एक अस्थाई नीद दिशा निर्देश का निर्दारण करना पृत समन के उद्देश निधियों का प्रवधान की अंसांशा करना ठीक है ये सारी प्रक्रिया इसके इंतरगत आती हैं पारा सरकार के दूब्हें दोरा कुछ प्रयास किये जाते हैं जैसे प्रक्राक्रिति का उपता है सुखा बार्ड चकल वात या इन सबकी जो है या टेक्नालोजी दोरा देख रहें करता है तता उस आपदा से कितना नुक्सान हुआ उसका मुल्यांकन करता है मानोस अंसाधन विकास पर बल देता है कि जिससे या काम अधिको नेट्वर्किंग पर भी बल देता है सरकार है हिए पस्षिछन सब्सक्राइब करता है और राष्ट आपदा प्रभंदा समीत का गठन करता है शूतिया टेक्नालोजी को और अच्छा से अच्छा अच्छा वनाने का प्रयास करता है जिसे लोग अधिक से अधिक करता है तु Во पगार के जना क czy youुन यह करता है ठीक है ओके फिर मिलते हैं नेक्स लासे में तेंक्यू